सो गुड मॉर्निंग गाइस और Current Affairs के रिवीजन वाले सेशन में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है हमारा? हाल ही में जारी जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में आ, कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा मोजाम्बिक। भारत इसमें सातवें स्थान पर रहा। मोजाम्बिक की कैपिटल मापुटो है और मोजाम्बिकन मेटिकल इसकी करेंसी होती है। अब ये तो हो गया ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स। कुछ समय पहले वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स 2020 भी आया था, जिसमें भारत 89 नंबर पे था और टॉप पे था वानुअतु। वानुअतु नाम का देश पहले स्थान पे था। बताइए विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग सुविधा, जिसका नाम है अभ्युदय, इसको शुरू करने की घोषणा की किसने? यानी कि अभ्युदय योजना को किसने शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। बताइए अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया गया? इंटरनेशनल कस्टम्स डे 26 जनवरी को। और वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन क्वार्टर मिलेगा आपको ब्रुसेल, बेल्जियम में। बताइए किस राज्य सरकार ने पंख योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। और किस राज्य ने सार्वजनिक यात्री वाहनों पर जीपीएस और पैनिक बटन अनिवार्य कर दिया? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने, महिलाओं के लिए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए। बताइए किस राज्य सरकार ने शगुन नाम की एक योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा पंजाब सरकार ने। फिर बताइए पुर्तगाल के फिर से राष्ट्रपति कौन बन गए? तो आंसर होगा मार्सेलो इबेलो डी सोसा। पुर्तगाल की कैपिटल लिस्बन है, करेंसी यूरो है, प्रधानमंत्री हैं एंटोनियो कोस्टा। और हाँ गाइज, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर Unacademy पर आपके लिए ला रहे हैं कुछ टॉप एंड अल्टीमेट बैचेस। तो Unacademy का हर बैच कंडक्ट किया जाता है आपकी बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सभी बैचेस आपको मिलेंगे Unacademy पर, जहां पर आप अपने फेवरेट teacher के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। तो Unacademy की हर class आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो class को डाउनलोड करके offline भी देख सकते हैं। और आप live class में आस्क का डाउट फीचर के द्वारा teacher से अपने डाउट भी क्लियर करा सकते हैं। आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। तो Unacademy पर टोटल 12 प्लस लैंग्वेजेस में क्लासेस कंडक्ट होती है। आप अपनी फेवरेट भाषा में class अटेंड कर सकते हैं, आप अपनी teacher के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही Subscription के साथ। तो आप आज ही सब्सक्राइब करें Unacademy पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। देखिए, अगर आप मेरा कोड जो है CRACKEXAM10 उसे यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। और आपको सभी बैचेस की लिंक और Subscription ये सब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे।
और पुर्तगाल में भारतीय राजदूत बने थे अभी मनीष चौहान नाम है। बताइए India 2030 the risk of Rajasic nation नाम की बुक को किसने लिखा? गौतम चिकेरमाने ने लिखा है। फिर बताइए किस अंतरिक्ष संगठन के रॉकेट ने एक मिशन में सबसे ज़्यादा उपग्रहों को ले जाने का रिकॉर्ड बनाया? तो आंसर होगा स्पेस एक्स ने। एलन मस्क की है ये एक प्राइवेट स्पेस स्टेशन। फिर बताइए एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? काजा कलास। एस्टोनिया की कैपिटल तालिन होती है, तालिन। बढ़ते आगे। फिर है सभी सेना देशों में, सेना देश मतलब कौन कौन से देश आ गए? साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। तो इन सभी सेना देशों में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जीतने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने? तो आंसर होगा विराट कोहली। अभी विराट कोहली बाईस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज भी बने थे और बारह हजार एक दिवसीय रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज भी बने थे। बाकी बताइए बांग्लादेश ने किस देश के साथ अपने पहले व्यापार सहयोग समझौते पर यानी कि प्रिफरेंशियल यानी कि प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट पर समझौता किया? तो आंसर होगा भूटान के साथ। और भारत दुनिया का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क स्थापित करेगा कहाँ पे? गुजरात में, गुजरात के कच्छ में, जिसकी कैपेसिटी होगी तीस हजार मेगावाट। बताइए दादा साहब फाल्के आइकॉन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया किसे? अनंगशा विश्वास को। और आरबीआई के अनुसार कॉन्टैक्टलेस कार्ड का उपयोग करने के लिए किए गए लेन देन की नई सीमा क्या है? पाँच हजार रुपये। पहले ये दो हजार रुपये थी, उसे बढ़ा करके पाँच हजार रुपये कर दिया गया। और टीआरए ब्रांड ट्रस्ट रिपोर्ट के अनुसार सबसे विश्वसनीय ब्रांड कौन सा रहा? तो आंसर होगा डेल। डेल के जो कंप्यूटर आते हैं वो। बताइए किस बैंक ने आई मोबाइल पे एप्लीकेशन को लॉन्च किया? आईसीआईसीआई बैंक की है ये एप्लीकेशन। आईसीआईसीआई बैंक जिसके हेडक्वार्टर मुंबई में है, एमडीसीओ संदीप बख्शी हैं। इसका टैगलाइन होता है हम है ना ख्याल आपका। अब बताइए कौन सा देश 2021 में फीफा क्लब विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा कतर और जापान। तो एक साल में दो क्लब विश्व कप होंगे ये, फरवरी 2021 में कतर में और दिसंबर 2021 में जापान में। फीफा का हेडक्वार्टर याद रख लो आप, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, इसके प्रेसिडेंट होते हैं ज्ञानी इन्फेंटो। और बताइए किस बैंक ने ऋण मंजूरी में तेजी लाने के लिए lens the lending solution launch किया? तो आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक, जिसके सीईओ हैं एस एस मल्लिकार्जुन, हेडक्वार्टर तो नई दिल्ली में। बताइए भारतीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस, Indian armed force flag day कब मनाया गया? तो आंसर होगा सात दिसंबर को। बढ़ते हैं आगे। बताइए the India way strategies for an uncertain world नाम की बुक को किसने लिखा? सुब्रमण्यम जयशंकर ने, विदेश मंत्री हमारे। बताइए भारतीय रेलवे की सबसे लंबी रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो ये है वासुकी, जिसकी लंबाई 3.5 किलोमीटर है, जो कि अभी भिलाई और कोरबा के बीच में चली थी। 222 किलोमीटर की दूरी तय की इसने और south east central railway zone ने इसको चलाया। बताइए सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ पे बनेगा?
तो ये बन रहा है कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन में। विशेष कोड टू विन नाम की बुक को किसने लिखा? निरुपमा यादव ने लिखा है। बताइए नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है? राष्ट्र खेल दिवस। ये मेजर ध्यानचंद जी की जयंती को मनाते हैं हम लोग 29 अगस्त को। बताइए साउथ अमेरिकन कंट्री है गयाना, इसकी कैपिटल क्या है? जॉर्ज टाउन है। और इसके प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान अली हैं। प्रधानमंत्री हैं मार्क एंथनी फिलिप्स। और बहरीन की कैपिटल क्या है? बहरीन की कैपिटल होती है मनामा। और इसकी करेंसी है बहरीन दिनार। राजा हैं हमद बिन ईसा अल खलीफा। अगला प्रश्न बुक से है, द एंड गेम नॉवल को किसने लिखा है? एस हुसैन जैदी ने लिखा है। बताइए वर्ल्ड हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? 28 जुलाई को मनाया जाता है और इसकी थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। तंजानिया की कैपिटल क्या है? डोडोमा है और इसकी करेंसी होती है तंजानिया शिलिंग। बढ़ते हैं आगे। डेज की बात करते हैं। बताइए इंटरनेशनल यूथ डे कब होता है? 12 अगस्त को होता है। इसकी थीम थी youth engagement for global action. बताइए विश्व हाथी दिवस कब होता है? 12 अगस्त को ही होता है। और हाथी किन किन राज्यों का स्टेट एनिमल है? केरल, कर्नाटक और झारखंड का है। और विश्व अंगदान दिवस, ऑर्गन डोनेशन डे, ये हम मनाते हैं 13 अगस्त को। फिर बताइए विश्व मानवता दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे 19 अगस्त को होता है ये, और 19 अगस्त को ही आप वर्ल्ड फोटोग्राफी डे के रूप में भी मनाते हो। बताइए सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? 20 अगस्त को। राजीव गांधी जी की जयंती को ही मनाते हैं ये 20 अगस्त को। और वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे ये 21 अगस्त को होता है, वरिष्ठ नागरिक दिवस। एक international day of older person भी होता है जो 1 अक्टूबर को होता है, 1 अक्टूबर। बताइए महिला समानता दिवस कब होता है? फिर 26 अगस्त को होता है। और नेशनल स्पोर्ट्स डे ये 29 अगस्त को होता है, बता ही चुके हैं आपको। और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे भी याद रख लो, 6 अप्रैल को होता है। अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब होता है? तो ये तभी होता है जब नेशनल teacher डे मनाते हैं, यानी कि 5 सितंबर को। और वर्ल्ड teacher डे उसके एक महीने बाद 5 अक्टूबर। फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, इंटरनेशनल लिटरेसी डे, ये होता है 8 सितंबर को। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा हो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ, जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, जो भी व्हाट्सएप पे दोस्त है वहाँ पे प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने।